हेलो दोस्तों, मैं अंकित सिंह आप सभी लोगों का WisdomHub Study पर स्वागत करता हूं। इस वीडियो के माध्यम से हम हमारे जो UPSC Prelims के जो तैयारियां हैं उसको कंटिन्यू कर रहे हैं। इसमें हम देखेंगे बहुत सारे महत्वपूर्ण फैक्ट के बारे में जो कि हमारे UPSC 2020 के लिए फ़ायदेमंद होगा। दोस्तों, मैं अनअकैडमी पर पढ़ाता हूं पिछले डेढ़ वर्षों से। वहां पर मेरे 300 से ज़्यादा वीडियोस अवेलेबल है, 39 कोर्सेज मैंने डिज़ाइन किए हैं। इसके बाद मुझे अनुभव हुआ कि मुझे यूट्यूब पर पढ़ाना चाहिए और वहाँ पर वीडियो जो है बनाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर समय की सीमा नहीं होती है और वहाँ पर मेरे लिए समय की सीमा होती है। मैं वहाँ पर 15 मिनट से ज़्यादा वीडियो नहीं बना सकता, लेकिन यहाँ पर यूट्यूब पर मैं इसको अच्छे से और समझा सकता हूँ समय लेकर के। इसी वजह से मैं यूट्यूब पर अब, अब आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें हम UPSC 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज जो है मैं कंप्लीट करूँगा। और ये जो रहेंगे आपको विशेष रूप से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेंगे, क्योंकि ऐसे जो इन्फॉर्मेशन होते हैं ये कई न्यूज़पेपर से या कई इंटरनेट के सोर्सेज से कलेक्ट किए जाते हैं, जो कि एक जगह पर मिलना पॉसिबल नहीं होता है। तो उसी क्रम में ये जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए जो क्रम है ये फोर्टीनथवा वीडियो है। इसमें मैं कवर करूँगा सफ़ेद राइनो के बारे में, जेम संवाद के बारे में, फिर नागा ट्राइब से इनके बारे में समय मैं कवर करूँगा, फिर कुकी जनजाति है इनके बारे में कवर करूँगा, और रणथंभौर उद्यान है इनके बारे में मैं कवर करूँगा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। यदि आप लोगों ने इससे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जाकर के देख लीजिए, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन होती है एक जगह मिलना मुश्किल होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला जो है इसमें सफ़ेद राइनो, तो हम वाइट राइनो के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, हाल ही में शोधकर्ताओं ने इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जिसे आईवीएफ कहा जाता है, प्रक्रिया का इस्तेमाल करके उत्तरी सफ़ेद राइनो मतलब वाइट राइनो का एक भ्रूण बनाया है। तो देखिए, भ्रूण का मतलब क्या होता है? भ्रूण का मतलब यह होता है कि एक बच्चे का जो शेप है उसको इन्होंने एक वॉम्ब में डिज़ाइन किया है। आप देखेंगे इस तस्वीर में वर्तमान में जो विश्व में केवल दो उत्तरी राइनो उपलब्ध हैं, मतलब हमारे पूरे विश्व भर में, इतने बड़े देश में, इतने बड़े विश्व में, इतनी बड़ी पृथ्वी पर मात्र दो उत्तरी राइनो उपलब्ध हैं। तो उसका जो ये नंबर है दो हैं, इसको बचाने के लिए एक आईवीएफ माध्यम से इसका भ्रूण को बनाया गया है, ताकि और इसका जो प्रजनन है इसको बढ़ाया जा सके, इसकी संख्या को। तो अब हम बात करते हैं कि सफ़ेद राइनो क्या है। तो देखिए, सफ़ेद राइनो की अगर हम बात करें तो हाथी के बाद दुनिया में, दुनिया भर में पृथ्वी पर यह दूसरा सबसे बड़ा स्थलीय स्तनपायी जीव है। ये सफ़ेद राइनो के ऊपरी ओठ वर्गाकार होने के कारण इसे वर्गाकार ओठ वाले मतलब ड-, राइनो के बारे में भी जाना जाता है, मतलब स्क्वायर लिप्ड राइनोसोरस। आप देख सकते हैं इसके चेहरे पर।
इसकी अनुवांशिक रूप से भिन्न भिन्न प्रकार की दो जातियाँ प्रजातियाँ होती है, मतलब इसकी दो उप प्रजातियाँ होती है, जिसे उत्तरी राइनो और दक्षिणी सफ़ेद राइनो के नाम से जाना जाता है। और ये जो है आप देखेंगे तो अफ्रीका महाद्वीप के दो अलग-अलग क्षेत्र में ये पाई जाती है। ये कहाँ पाई जाती है? अफ्रीका महाद्वीप में, क्योंकि सबसे बड़ा जो महाद्वीप है वो आप देखेंगे तो अफ्रीका महाद्वीप है एशिया के बाद। तो लेकिन वो एक लैंड में है पूरा का पूरा। जो एक लैंड की बात करें तो एक लैंड में सबसे बड़ा यहाँ पर देखेंगे आप तो अफ्रीका है। ले-, एशिया के बहुत सारे ऐसे मतलब कंट्री है जो कि आइलैंड है, तो उनको जोड़ करके एशिया सबसे बड़ा बनता है। तो ये इसमें देखेंगे तो जो उत्तरी और दक्षिणी राइनो है यहाँ क्षेत्र है, यहाँ पर दो प्रकार के राइनो पाए जाते हैं। फिर इसके बाद हम देखें तो सफ़ेद राइनो को अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संघ संरक्षण संघ मतलब international union for conservation of nature, जिसे आई यू सी एन कहा जाता है। तो आपको ये शॉर्टकट का पूरा नाम भी याद रखना है कि जो रेड लिस्ट है, रेड लिस्ट में निकट संकटग्रस्त मतलब नियरर, नियरर, अ, थ्रेटेंडेंट जो श्रेणी है उस श्रेणी में इसको डाला गया है, मतलब यह बहुत ही संकटग्रस्त क्षेत्र में आ चुका है अब। और इसकी जो उप प्रजातियों में जो इसके सफ़ेद राइनो है इसको अति संकटग्रस्त में डाला गया, मतलब क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज की श्रेणी में इसे डाला गया है। और फिर जो दक्षिणी सफ़ेद राइनो है इसको निकट संकटग्रस्त की श्रेणी में डाला गया है, मतलब इसकी जो श्रेणियां हैं इन श्रेणियों में पूरे को तो यहाँ पर देखेंगे सफ़ेद को तो यहाँ पर अलग श्रेणी में डाला गया है और वाइट को अलग श्रेणी में डाला गया गया है। तो इस प्रकार से आप समझेंगे कि ये जो इसकी प्रजातियाँ हैं बहुत ही खतरनाक सिचुएशन में आ चुकी है ख़त्म होने के कगार पर। इसके बाद अफ्रीकी राइनो के अगर हम बारे में बात करें तो अफ्रीकी महाद्वीप में एक काला राइनो भी पाया जाता है जिसकी संख्या पृथ्वी पर बहुत कम बची हुई है। इसकी भी तीन उप प्रजातियां होती है जो कि पहले ही विलुप्त हो चुकी है। काला राइनो को भी आई यू सी एन की रेड लिस्ट की सूची में डाला गया है, लेकिन वहाँ पर इसे रेड लिस्ट की सूची में क्रिटिकली इंडेंजर्ड की सूची में इसे डाला गया है। फिर इसके बाद दूसरा आता है यहाँ पर एशियाई राइनो। अभी हमने बात किया है अफ्रीकी राइनो के बारे में, अब हम बात करेंगे एशियाई राइनो के बारे में। तो देखिए एशियाई राइनो, राइनो के बारे में अगर बात करें हम, जिसे गेंडा भी कहते हैं हम, तो भारतीय राइनो में अफ्रीकी राइनो से अलग होते हैं, मतलब जो भारतीय राइनो होता है वो अफ्रीकी राइनो से पूर्णतः अलग होता है और इसका केवल एक सींग होता है। आप इसमें देखेंगे यहाँ पर इसमें एक विशेष प्रकार का वर्गाकार ओष्ठ दिखा रखा है यहाँ पर। लेकिन जो इंडियन राइनोस होते हैं जो कि हमारे असम में पा-, असम वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर पाया जाता है, उसमें एक विशेष प्रकार का सींग होता है। इसे अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ आई यू सी एन की रेड लिस्ट में वनरेबल की श्रेणी में डाला गया है, मतलब यहाँ पर रेड लिस्ट में वनरेबल सुभेद की श्रेणी में इसे रखा गया है। चलिए अब आप मुझे बताइए कि जो इंडिया में जो राइनोसोरस है वो भारत के किस नेशनल पार्क में पाया जाता है। मैं आपको हिंट दे देता हूँ, वो पूर्वोत्तर के राज्यों में पाया जाता है, असम में पाया जाता है। तो आप लोगों को बताना ये है कि वो असम में कौन सा ऐसा नेशनल पार्क है जहाँ पर ये पाया जाता है।
फिर इसके बाद यह एक जावा राइनो भी है, मतलब एक जावा राइनो भी है जिसका एक सींग होता है, और एक सुमात्रा राइनो है जिसके जिसके अफ्रीका राइनो की तरह दो सींग होते हैं। तो एक जावा राइनो है और एक इसके बाद सुमात्रा राइनो है जिसके दो सींग होते हैं, अफ्रीका राइनो के भी दो सींग होते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पिक्चर में, तो इसके कितने दो सींग है, लेकिन इंडियन राइनो के कितने होते हैं, मात्र एक सींग होता है। और जो राइनो होते हैं इनका जो शिकार होता है, शिकार भी इनकी सींग की वजह से ही किया जाता है, इनके सींग के लिए ही किया जाता है इनका शिकार। चलिए अब हम बात करते हैं जेम संवाद की, जिसे हम जी ई एम भी कह सकते हैं। तो देखिए जेम संवाद क्या है कि सार्वजनिक खरीद को मंच, मतलब सार्वजनिक खरीद मंच गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस ने जी ई एम संवाद नामक एक राष्ट्रीय आउटरीच कार्यक्रम की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य उद्देश्य की अगर हम बात करें तो इसका उद्देश्य देश भर में फैले हितधारकों के कारण साथ साथ स्थानीय विक्रेताओं तक पहुंच सुनिश्चित करना या उसके सम, उसके साथ संपर्क साधना है इस जेम संवाद का उद्देश्य है। यदि हम इसके मुख्य बिंदुओं की बात करें तो जी ई एम के माध्यम से क्या होगा, जी ई एम के माध्यम से भारत सरकार खरीदारों को की जो आवश्यकता है उसकी पूर्ति के लिए बाजार में स्थानीय विक्रेताओं को ऑन बोर्डिंग की सुविधा प्रदान करेगी। इसके साथ साथ क्या होगा कि देश भर के जो हितधारक हैं, मतलब जो फ़ायदा लेने वाले हैं उससे हैं, और स्थानीय विक्रेता हैं तक पहुंच हो जाएगी, मतलब जो बेचने वाला है और जो खरीदने वाला है उनके बीच में एक संवाद स्थापित करेगा जेम संवाद। वॉइस ऑफ क्लस्टर क्या होगा, तो देखिए वॉइस ऑफ क्लस्टर पहल के तहत जी ई एम विभिन्न उपयोगकर्ताओं, मतलब जो यूज़र्स हैं, यूजर से आवश्यक जानकारियाँ एवं सुझाव प्राप्त कर, करेगा और उस प्राप्त जानकारियों के आधार पर का उपयोग करके एक पूरी की पूरी प्रणाली विकसित की जाएगी और उस विकसित के माध्यम से एक संवाद स्थापित किया जाएगा कि किस प्रकार से सुविधाओं को सु, मतलब सुविधा प्राप्त लोगों के लिए पहुंचाया जा सके। चलिए अब हम बात करते हैं नागा जनजाति के बारे में। तो देखिए इससे पहले का जो वीडियो है ना, यदि आप देखेंगे तो उसमें मैंने दो जनजातियों के बारे में पहले डिस्कस किया है, जिसमें से गोंड जनजाति है और दूसरी बैगा जनजाति है। तो गोंड जनजाति और बैगा जनजाति के बारे में मैंने विशेष प्रकार की जो जानकारियाँ हैं, किस क्षेत्र में पाई जाती है, उनकी क्या-क्या विशेषताएँ हैं, क्या उनकी उपजातियाँ हैं, मैंने बताया है। तो उसी क्रम में ये दो अन्य जनजातियों के बारे में मैं इसमें डिस्कस करूँगा। तो आपको जनजातियों के बारे में पता होना चाहिए, कौन से क्षेत्र में पाए जाते हैं, उनकी क्या विशेषता है और किस वर्ग से वो संबंध रखते हैं, और क्या संवैधानिक प्रक्रिया है और क्या संवैधानिक क्षेत्र है जहाँ पर ये रखा गया है इन्हें भारतीय संविधान के अंतर्गत। तो चलिए हम पढ़ते हैं अब नागा जनजाति। तो नागा जनजाति के बारे में अगर बात करें तो नागा जनजाति नागा से स्पष्ट रूप से आ रहा है कि ये नागालैंड में पाई जाती है। तो ये नागालैंड के साथ साथ भारत के कुछ अन्य राज्यों में भी पाई जाती है, जिनको आपको याद रखना है। तो ये भारत के मणिपुर व अरुणाचल में ही, अरुणाचल प्रदेश में निवास करती हैं। इनका संबंध इंडो मंगोलाइड प्रजाति से है। ये विशेष रूप से याद रखिए कि इनका संबंध किस वर्ग के लोगों से, तो इनका संबंध इंडो मंगोलाइड प्रजाति से इनका संबंध है नागा जनजाति का, जबकि बैगा और गोंड का नहीं था। बैगा और गोंड की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे कि वो द्रविडियन जो जनजाति है उससे संबंध रखते हैं। ये इनके मुख्य जनजातियाँ कौन कौन सी है, तो इनके मुख्य जनजातियों में आप देखेंगे कि कि प्रत्येक नागा जो जनजाति है कई वंशों में विभाजित है। इनमें से कुछ मुख्य नागा जनजातियों में अगर आप देखेंगे तो अंगामी है, चांग है, कोनक्यांग है, फोम्स है, पोचुरी है, संगमा है। संगमा पे आप देखेंगे पी ए संगमा, ये या ये कौन थे? ये भारत के जो आ, मतलब उप ये प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बनने के लिए इन्होंने चुनाव लड़ा था। तो पी ए संगमा भी एक जनजाति है, जनजाति वर्ग से आते थे। फिर सेमा जनजाति है, कुकी जनजाति है, फिर चखे संग जनजाति है, लोथा है, रेंगमा है और फिर जैलिंग है। ये सारी की सारी जनजातियां हैं। फिर इनकी भाषा और संस्कृति क्या होती है, तो नगा जनजातियों में प्रत्येक जनजाति की अपनी भाषा और सांस्कृतिक विशेषता है। ये अधिकतर नागामी भाषा में संवाद करते हैं, जो कि असमिया, बंगाली और हिंदी का मिश्रण है। मतलब इनकी जो भाषा है ये तीन भाषाओं का मिला हुआ स्वरूप है, जिसमें असमिया है, बंगाली है और हिंदी है। इन तीनों का मिश्रण जब मिश्रण किया जाता है तो यहाँ पर नागामी भाषा बनती है। फिर नागा जनजातियों की जो प्रकार है वो साठ प्रकार की, मतलब ये नागा जनजाति साठ प्रकार की बोलियाँ मतलब डायलेक्ट्स का यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, जिनका संबंध चीनी और तिब्बती भाषा से है। देखिए भाषा अलग हो जाता है और बोली अलग हो जाती है। बोली किसी क्षेत्र विशेष कर की होती है और भाषा बहुत बड़े क्षेत्र में व्याप्त होता है। तो इनकी साठ प्रकार की बोलियों का ये इस्तेमाल करते हैं। फिर हम बात करते हैं इनका व्यापार और आहार क्या है, मतलब ये अपने जीवन को व्याप जीने के लिए किस प्रकार के भोजन का इस्तेमाल करते हैं और किस प्रकार का व्यवसाय करते हैं जिसके माध्यम से ये अपने जीवन की दिनचर्या को चलाते हैं। तो इनका जो मुख्य व्यवसाय है कृषि है, पशुपालन और मुर्गी पालन है। ये मुख्य रूप से अपने व्यवसाय का कार्य करते हैं कृषि पालन, कृषि से, मछली पशुपालन से और मुर्गी पालन से। इसके साथ साथ अगर इनके अन्य क्षेत्र की बात करें कृषि के बारे में, तो कृषि में ये झूमिंग कृषि करते हैं। झूमिंग कृषि के बारे में मैंने आप लोगों को पहले का, इससे पहले का जो वीडियो का क्रम है उसमें मैंने बता रखा है, जब मैंने गोंड और बैगा जनजाति को समझाया था, क्योंकि वो भी झूमिंग कृषि करते हैं। तो ये अधिकांशतः नग्नावस्था में घूमते हैं। इनका जो मुख्य आहार है वो सब्जी है, मछली है, मांस है और चावल व बाजरा, इस इस प्रकार की ये अन्न है, इनका इस्तेमाल करते हैं ये। और ये नग्नावस्था में घूमने के कारण ही इनका नाम देखा जाए तो नागा जनजाति रखा भी गया है। इनकी जो विवाह की जो प्रथा है वह और रीति रिवाज है, ये कुछ विशेष प्रकार से ये धार्मिक प्रावधान के तहत करते हैं ये। तो जो नागा जनजाति है विवाह से सम, के संबंध में अगर हम बात करें तो बहुत ही रूढ़िवादी है ये, मतलब बहुत ही रिचुअल जो उनकी परंपरा है उसको ये फॉलो करते हैं ये।
एक ही गोत्र के मध्य विवाह करना पूर्णतः प्रतिबंधित है। मतलब ये जितने भी यहाँ पर आपने इनकी जनजातियों के फिर उपजातियाँ और अन्य नाम पर दे सुने हैं, इनमें जैसे कि अगर कोई अंगामी है तो वो अंगामी में ही शादी नहीं करेगा। मतलब यदि कोई महिला है और कोई पुरुष है, वो अंगामी में, अंगामी जनजाति से आता है तो अंगामी में नहीं करेगा, वो किसी दूसरे में करेगा, क्योंकि यहाँ पर पूर्णतः अपने ही गोत्र के अंतर्गत शादी करना यहाँ पर प्रतिबंधित किया गया है इनकी रीति रिवाज के अनुसार। तो ये लोग उसमें नहीं करते हैं, जैसे कि भारत के अन्य क्षेत्रों में आप देखेंगे तो ऐसा पाया जाता है। फिर नागा लोग मुख्यतः तीन देवताओं को की पूजा करते हैं, जिसमें से स्वर्ग का स्वामी ये लुंग किया किना जिंगबा को पूजा करते हैं, पृथ्वी का जो स्वामी है लिस्बा की पूजा करते हैं, मृतक की देखभाल करने वाला जो है इसे मोजुंग, इनको ये पूजा करते हैं। तो ये मुख्य रूप से ये तीन देवताओं की पूजा करते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर बताया है। अब हम बात करते हैं कुकी जनजाति की। तो कुकी जनजाति या कुकी ट्राइब कह सकते हैं हम इसे। तो कुकी ट्राइब जो है भारत के कई जिन हिस्सों में पाए जाते हैं उनमें विशेष रूप से पूर्वोत्तर है। तो कुकी भारत, बांग्लादेश और म्यांमार, ये मुख्यतः एशिया में तीन जो देश हैं यहाँ पर ये पाए जाते हैं। और ये जनजातियाँ सामान्यतः पहाड़ी क्षेत्रों में निवास करती है, क्योंकि पूर्वोत्तर का जो पूरा हिस्सा अगर आप देखेंगे तो पूरा का पूरा पहाड़ी क्षेत्र है ये। निवास एवं इनकी जो जनजातीय समूह है उसमें आप देखेंगे भारत में जो पूर्वोत्तर क्षेत्र है वहाँ पर जो अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश को छोड़ कर के बाकी के जो छः स्टेट्स हैं उन छः स्टेट्स में ये पाई जाती हैं कुकी जनजातियाँ। और उत्तरी पूर्वी राज्यों में ये मुख्य रूप से पाई जाती है और इनका भी संबंध मंगोलाइड समूह से है। जिस प्रकार से आपने देखा कि नागा जो ट्राइब है उनका भी संबंध मंगोलाइड समूह से था, तो इनका भी जो संबंध है वो मंगोलाइड समूह से इनका भी संबंध है। अगर हम संवैधानिक स्थिति की बात करें कि इनकी संवैधानिक स्थिति क्या है, तो जितने भी ट्राइब्स होते हैं इनको भारतीय संविधान के अनुच्छेद 338 ए के तहत इनको संवैधानिक दर्जा दिया जाता है जनजातियों को। और जो जाति होती है, जैसे कि कोई भी जाति होती है अनुसूचित जाति, उनको यहाँ पर आर्टिकल 338 के तहत दिया जाता है। तो आपको विशेष रूप से याद रखना है कि जो ट्राइब्स होते हैं, एसटी होता है, स्केड्यूल्ड ट्राइब्स होते हैं, उनको 338 ए के तहत दिया जाता है दर्जा। और जो एससी होते हैं, स्केड्यूल कास्ट होते हैं, उनको यहाँ पर 338 के तहत दिया जाता है। तो भारतीय संविधान के अंतर्गत चीन कुकी समूह की लगभग 50 जनजातियों को अनुसूचित जनजाति की श्रेणी में रखा गया है। तो आपको याद रखना है कि जो चीन कुकी समूह है, क्योंकि कुकी में भी ये चीन कुकी समूह है, तो उनमें लगभग ये 50 जनजातियों को रखा गया है। हालांकि ये नंबर आपसे पूछा नहीं जाएगा, लेकिन यदि आप याद रख सकते हैं तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा ऐसे रिटर्न में। फिर जो चीन कुकी समूह है, चीन कुकी समूह के बारे में अगर हम जानकारियों की बात करें तो ये म्यांमार के जो चीन प्रांत है, म्यांमार, चीन से आपको समझना है कि चीन शब्द यहाँ पर चीन के लिए यूज़ नहीं किया गया है, ये म्यांमार का एक राज्य है, एक प्रांत है। जैसे भारत में मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश ऐसे राज्य हैं, उसी प्रकार से म्यांमार में चीन प्रांत एक राज्य है। वहाँ पर ये जो पाए जाते हैं जनजाति, उसी के नाम पर वहाँ पर चीन जो समूह है वो कहा जाता है। चीन पद का यूज़ किया गया है म्यांमार में रहने वाले लोगों के लिए। लेकिन भारत में जैसे ही आप इन लोगों के जब नंबर को बात करेंगे, इनकी जब संख्या की बात करेंगे, तो यहाँ पर कुकी जनजाति कहा जाता है। चीन, म्यांमार में उसे चीन जनजाति कहा जाता है और भारत में इसे कुकी जनजाति कहा जाता है। तो चीन कुकी समूह में अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखेंगे आपकी गंगटे, मतलब इनको जो अन्य समूहों के नाम से जाना जाता है, गंगटे, हमार, पेईती, थादौ, वैपी, जोऊ या जो, आईमोल, चीरू, कोईरेंग, कोम, एनल, चौथे, लमगांग, कोइरो, थंगल, मोयोन और मोनसांग, ये इसमें शामिल किया गया है। चीन कुकी समूह में इतने सारे वर्गों को शामिल किया गया है। फिर गैर मतलब ये बात है कि अन्य समूहों जैसे कि पेईती, जोऊ, गंगटे और वैपी अपनी पहचान चोमी जनजाति के रूप में करते हैं। मतलब ये जो है इनका नाम याद रखिए, पेईती, जोऊ, गंगटे और वैपी, ये जो चार समूह हैं ये अपने समूह को जोमी जनजाति के रूप में बताते हैं, क्योंकि इन्हें मतलब लगता है कि हम यहाँ पर कुकी नहीं हैं। ये अपने आप को कुकी जो वर्ड है उस वर्ड को बताने से ये दूर हटते हैं। तो आपको याद रखना है जो चार है, क्योंकि चार ये अलग विशेष प्रकार से अपने आप को दर्शाते हैं, तो याद वो महत्वपूर्ण हो जाता है। पेती, चौ, गंगटे और वैपी। तो यहाँ पर जो मैंने दो जनजाति समूह है नागा और ट्राइब कवर किया है और पिछले में गोंड और बैगा किया था, तो यहाँ पर चार समूह हो गए और इनके क्षेत्र कहाँ पर पाए जाते हैं ये भी आपको विशेष रूप से याद रखना है। फिर इसके बाद हम बात करते हैं रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान की। तो रणथंभौर नेशनल पार्क जो है वो अगर हम देखें तो ये राजस्थान में स्थित है। इसकी जो अवस्थिति भारत के मैप में आप देखेंगे तो ये राजस्थान में है। तो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो है राजस्थान के सवाई माधोपुर जो जिला है, जो कि अरावली और विंध्य पर्वत की जो श्रेणी है, जो जंक्शन है, वहाँ पर ये पाया जाता है। तो ये उस क्षेत्र में ये रणथंभौर जो राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है, वो स्थित है राजस्थान के सवाई माधोपुर जिले में। तो जिला याद रखना, क्योंकि ये जो जिला है ना, एक बार एग्जाम में यही पूछा गया था कि रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के किस जिले में स्थित है। तो ये जिला है जो सवाई माधोपुर जिला। इसके अगर भौगोलिक स्थिति की बात करें तो इसकी जो फिजिकल लोकेशन है तो ये बाहर मतलब भारत का जो अरावली की जो पहाड़ियाँ हैं और विंध्य पठार है के आसपास के क्षेत्र में स्थित है। रणथंभौर का जो वन का जो क्षेत्रफल है वो 1334 वर्ग किलोमीटर पूरे क्षेत्र में फैला हुआ है ये, जिसमें से लगभग तीन सौ बानवे वर्ग किलोमीटर जो क्षेत्र है वो राष्ट्रीय उद्यान के लिए घोषित है। तो ये जो पूरा का पूरा जो रणथंभौर वाला क्षेत्र है ये 1334 किलोमीटर है, लेकिन इसमें से तीन सौ बानवे किलोमीटर का जो वर्ग क्षेत्रफल का एरिया है वो नेशनल पार्क के लिए के रूप में यहाँ पर घोषित किया हुआ है। रणथंभौर का राष्ट्रीय उद्यान में चंबल नदी और उत्तर में बनास नदी गुजरती है, इसे घिरा हुआ है। तो देखिए ये वाला जो क्षेत्र है ना, आपसे ये पूछा जा सकता है, एक सवाल बन सकता है कि जो चंबल नदी है वो भारत के किस नेशनल पार्क से होकर के गुजरती है, तो ये आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। तो ये भारत का जो रणथंभौर नेशनल पार्क है वहाँ से गुजरती है और ये सवाई माधोपुर ज़िले में ये स्थित है और जो कि राजस्थान में है।
और लोकेशन पूछा जा सकता है कि जो बनास नदी है, बनास नदी उस नेशनल पार्क के किस दिशा में स्थित है, तो ये उत्तर दिशा में स्थित है। तो UPSC कुछ इस प्रकार के स्टेटमेंट देता है जिसको हमें समझना होता है। अब इसमें एक चंबल नदी आया, तो चंबल नदी कहाँ से निकलती है? तो देखिए चंबल नदी मध्य प्रदेश का इंदौर जगह है जो कि विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं से घिरा हुआ है। तो वहाँ पे जाना पाव की पहाड़ियाँ है, वहाँ से ये निकलता है चंबल नदी। यह मालवा के पठार से होकर बहती है और उत्तर प्रदेश में इटावा जिले में आकर के यमुना नदी से मिल जाती है। तो यमुना नदी में मिलने के बाद यमुना नदी इसके पानी को ले जाकर के गंगा में निकाल, मतलब गंगा में लेकर के जाती है, जो कि इलाहाबाद में मिलती है, प्रयाग में। फिर चंबल नदी पर जो निर्मित बांध है वो विशेष रूप से याद रखिए, और ये उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण है जो UPSC के साथ साथ mppsc की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं और राजस्थान पीएससी की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो चंबल नदी है वो राजस्थान और मध्य प्रदेश के साथ साथ यूपी में भी बहती है। तो इस पर जो बने हुए बांध है वो गांधी सागर बांध है, राणा प्रताप सागर बांध है, जवाहर सागर बांध है और कोटा बैराज बांध है। तो इस पर कुल मिलाकर के चार बांध बने हुए हैं। फिर इसमें दूसरी नदी का जिक्र हुआ था, वो था बनास नदी। तो बनास नदी की अगर हम बात करें तो बनास चंबल की एक सहायक नदी है, मतलब एक ट्रिब्यूटरी है चंबल की है। तो चंबल में बनास नदी अपना पानी जा कर के कह सकते हैं छोड़ती है। फिर जो चंबल नदी है वो अपने पूरे पानी को ले जा कर के यमुना में छोड़ती है, और फिर यमुना उसके पूरे पानी को ले जा कर के गंगा में लेके जा, जा कर के छोड़ देती है। तो जो बनास नदी है इसका जो उद्गम स्थल है वो अरावली पर्वत की जो श्रृंखला है उसमें से दक्षिणी भाग में ये अरावली पर्वत से ये निकलती है। और अरावली पर्वत को ऐसा माना जाता है कि विश्व भर की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है वो। फिर इसके बाद यह सवाई माधोपुर के पास राजस्थान मध्य प्रदेश की सीमा पर चंबल में जाकर के ये मिल जाती है। तो जो बनास नदी है, बनास नदी राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा के पास सवाई माधोपुर का जो जिला है वहाँ पर ये जाके मिलती है। तो ये विशेष रूप से आपको याद रखना है, क्योंकि जब ये पूछा जाएगा कि कहाँ पे जाके मिलती है, तो क्योंकि आप जब देखेंगे तो वो जो राजस्थान है उसके पास उत्तर प्रदेश भी आता है और राजस्थान मध्य प्रदेश भी आता है, तो कन्फ्यूज़न ना हो कि कहाँ पे जाके मिलती है। तो ये विशेष याद रखना है कि राजस्थान और मध्य प्रदेश के पास वो जा कर के मिल जाती है। अभी जो पूरा रणथंभौर का जो नेशनल पार्क है यहाँ पे किस प्रकार के वनस्पति पाए जाते हैं, क्योंकि 1334 किलोमीटर स्क्वायर का जो एरिया है उसमें बहुत सारे ऐसे वेजिटेशंस पाए जाएंगे। तो रणथंभौर का जो राष्ट्रीय उद्यान है उसमें जो वनस्पति पाए जाते हैं वो उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती एवं कटीले जो वन है वो पाए जाते हैं। यहाँ पर ढाक के नामक वृक्ष पाया जाता है। तो ढाक को अन्य क्षेत्रों में कई नामों से जाना जाता है, जैसे ढाक को पलाश के नाम से जाना जाता है, छूल के नाम से जाना जाता है, परसा, टेंशु, किशुंग और केशु, ये अन्य नामों से इसे जाना जाता है ढाक के वृक्ष को।
जो कि सूखे की लंबी अवधि के लिए अनुकूल होता है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है इस ढाक का वो ब्यूटीन, ब्यूटीना मोनोस्पर्मा, इसको, इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है बायोलॉजिक, बोटनिकल इसका नाम। इसके बाद इस वृक्ष में ग्रीष्मकाल में लाल फूल आते हैं। लाल फूल आने की वजह से ही इसका जो आकर्षण होता है बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसलिए इसे गर्मियों में जंगल की आग भी कहा जाता है। हालांकि आग नहीं होता है, लेकिन लाल दिखाई देने के कारण इसे पूरे को जंगल का, जंगल की आग कहा जाता है। यदि हम, हम बात करें कि रणथंभौर का क्या ऐतिहासिक घटनाक्रम रहा है, ये इतना क्यों फेमस है राजस्थान को लेकर के, तो देखिए ये जो उद्यान है 1955 में इस उद्यान का गठन किया गया था, इसे मतलब उद्यान का दर्जा दिया गया था। उसी समय 1955 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मतलब वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में इसे घोषित किया गया था। फिर 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर लेकर के आया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा। तो 1973 में इसे one of the project tiger के अंतर्गत इसे लेकर के आया गया था, बाघ संरक्षण का इसे दर्जा दिया गया था। और फिर वर्ष 1980 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया था। तो देखिए जब नेशनल प्रोजेक्ट मतलब प्रोजेक्ट टाइगर के रूप में जब दर्जा, दर्जा दिया जाता है तो उस जो नेशनल पार्क है उसको विशेष रूप से अनुदान मिलते हैं, ताकि उस अनुदान की मदद से वहाँ पे जो एक्टिविटी है उसको चलाया जा सके। और फिर इसमें जो अभ्यारण्य शामिल है, इसमें कई प्रकार के अभ्यारण्य शामिल होते हैं। देखिए अभ्यारण्य छोट का जो एरा होता है वो छोटा होता है और नेशनल पार्क का जो एरा होता है वो बड़ा होता है, मतलब उसके एरिया भी छोटे बड़े होते हैं, उसमें को बहुत विशेष प्रकार से तकनीक शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है कि वहाँ पे कौन कौन से एरिया उसमें प्रोटेक्टेड है, कौन से एरिया प्रोटेक्टेड नहीं है। इसके लिए मैंने एक पूरा वीडियो का पूरा एक कोर्स डिज़ाइन किया है अनअकैडमी पर, जिसकी लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, जहां पे जाकर के आप नेशन वाइड देख सकते हैं कि हमारे कौन कौन से स्टेट्स में कौन कौन से national park, wild life sanctuary, bird sanctuary और क्रोकोडाइल सेंचुरी हैं। तो वो मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा और उससे जाकर के आप देखिए और क्या-क्या कानून बनाए गए हैं भारत सरकार के द्वारा वनों के संरक्षण के लिए, जीवधारियों के संरक्षण के लिए, वो सारा उसमें बनाया गया है, तो आपको स्पष्ट रूप से अच्छी जानकारी प्राप्त होगी। तो देखिए इसमें शामिल अभ्यारण्य कौन कौन से हैं? रणथंभौर के निकटवर्ती जंगलों में वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में सवाई मानसिंह अभ्यारण्य की स्थापना की गई। फिर इसके बाद केवला केला देवी जो अभ्यारण्य है उसको भी घोषित किया गया था। फिर वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में रणथंभौर को टाइगर रिजर्व का विस्तार सवाई जो मानसिंह और केला देवी अभ्यारण्य तक कर दिया गया। मतलब पहले क्या था कि उसका कि कम क्षेत्र था, तो इसमें जो दो अन्य नेशनल मतलब वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी जिनका नाम था यहाँ पर आ, सवाई मानसिंह और केला देवी अभ्यारण्य, इन दोनों को भी प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत डाल दिया गया, मतलब इसको और जो क्षेत्र है उसको बढ़ा दिया गया। इस उद्यान में कई बड़ी बड़ी झीलें हैं। उन कई बड़ी झीलों में से जो तीन बड़ी झीलें हैं उसमें पदम तालाब है, मलिक तालाब है और राजबाग तालाब है। ये तीन बाग हैं मतलब तालाब हैं जिनको आपको याद रखना है, ये विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाते हैं।
तो दोस्तों ये वाला जो वीडियो है यहीं पर कंप्लीट होता है। इसके माध्यम से मैंने जो पांच टॉपिक डिस्कस किए हैं, सफ़ेद राइनो, जेम संवाद, नागा ट्राइब, कुकी जनजाति और रणथंभौर उद्यान, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें से अगर एक दो प्रश्न भी आ जाते हैं तो समझिए कि आपको एक बहुत ही पॉजिटिव फीडबैक दे देता है आपके एग्जाम के लिए। तो इसके माध्यम से मैंने जो कवर किया है आपको बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। और मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि यदि वीडियो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो रहा है तो आप इसकी जो लिंक है अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को। आप लोग वीडियो तो देख रहे हैं पर सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे हैं, तो आप सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबा दीजिए ताकि आपके पास नोटिफिकेशंस आ जाए। और ये जो वीडियो है आपको प्रतिदिन शाम को सात से साढ़े सात बजे के बीच में अपलोड होकर के मिल जाएगा। So thank you so much, have a good day. जय हिंद, जय भारत।